इलेक्ट्रिफाइंग माहौल भारत ऐस्टेलिया से फाइनल में मुकाबला करने जा रहा है कुछ घंटे रह गए है और फैंस का ताता लगा हुआ है एमदाबाद के नरेंद मोदी स्टेडियम जहां पर मेरी सायोगी प्रीती दैया वहाँ पर मौजूद है प्रीती प्लीज आप बात करें लोगों से वहां कमाहौल दिखाएं आशिश सबसे पहले तो आपको बता दूँ कि यहां पर जो तमाम क्रिकेट फैंस है वो थोड़े से खपा है कि आज तो हमारा दिन है हमें थोड़ा ज्यादा टाइम दे दो तो चलिए आब उनको मौका दे देते हैं आप और यहां पर देखें यहां पर जो है अपनी विमन फैंस वो भी बहुत देर से वेच कर रही है आप कहां से आए हम मंबाई से और कितने दिन पहले आपको टिकेट मिल गया था अपने खरी था वेड़ो लेकिन मुझे या ओडिन्स बड़ी ठंडी लग रही है आशिश क्या हां जीतेगा और इंडिया की जीत में बूम डूबू में अब अच्छा लगा की कोई नारे लगा रहा है आप क्या सोचते हैं गेंवाज मैचृ इसां जिताएंगे या बलेवाद बल्ले बाद बल्ले बाद में जीताएंगे रोई शर्मा की साइच सो मारेगा यहां से नारा लगा दीजे की कोली को इक्यावन वा सो मारना है कोली के नारे आशीश जुलून देखिए यहां पर खड़े कुछ दर्शक कह रहे हैं कि शमी जो है आज 10 विकेट लेंगे बाकी बोलर क्या करने कितने रन लगता है बन जाएंगे इंडिया की कितना स्प्रिंग है आज ऐसा लगता है कि ऑस्ट्रेलिया के जो खिलाडी है उन्हें बुरे सपने आ रहे हैं क्योंकि टीम इंडिया जो जबर्दस प्रदर्शन दिखा रही है ना अशीश उसका कोई मैच नहीं है आन मैच परफॉर्मेंस और अब बस एक कदम की दूरी और ट्रोफी हमारे स्टेज इस सेट पूरा माहौल बना हुआ है भारत और उस्टेलिया के बीच फाइनल इंडिया तीसरी बार वोल्ल कप जीतना चाहता है सीधे चलते हैं एमदाबाद नरेंद मोदे स्टेडियम जहां हमारे सयोगी जीएस विवेक वहाँ हजारों समर्फटों के साथ अब यही हम साहते हैं कि पूरी टीम परफेक्ड है हमें अंडर्प्रसर से नहीं खेलना आराम से खेलना है सामने चेम्पियन टीम है तो हमेहाल से कखलना है और हमें जितना ही है हम ग् contest में catch 1 울 देक्स यहाएजङ हमने दिवाली के नही ओन दिवाली के बाद़ एक बिल्कुल बिल्कुल टीम इंडिया जो अच्छा परफॉर्म कर रही है और व्यासी कंटीनू टीम इंडिया बताएगी कि टीम इंडिया क्या है और टीम इंडिया ने दिखाया भी है सबसे बड़े जो हमारे ओपनिंग स्टार्ट रहेगी रोई शर्मा शुमंगिल शुमंगिल का होम गरांट है यहां पर शतक चाहिए शुमंगिल को लास्ट टाइम स्ट्राइचिंग पैर में होगी थी टो एक बड़ चेयर करके दिए इंडिया टीम को से एक जिस तक मज़ें इंडिया जिन दे साथ भारत मतंस्ट इंडिया का नरा है क्या मोई इनिया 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 इनियाए कि आपी यहां पर जो है रखेक्वाइञा है और छिए का T momento कर चाएं में रोड है यहां पर नरेंदमोजी स्टेडियम का और जहां पर आप देखो यहां पर आपको सिर्फ असरफ फैंस यहां पर मैच के लिए आते हुए दिखेंगे और सब की कोशिए जहां पर यही है कि जितनी जल्दी हो सके वो स्टेडियम के अंदर जा सके गेट सबी खुल और सब को इंतजार है यहां पर टीम इंडिया का और टीम इंडिया और आस्टेलिया की भी जो बड़ा फाइनल होने वाला है उसका और सब को यहां पर उमीद यह है कि एक अच्छा मुकाबला होगा लेकिन फैंस को कोई परवा नहीं है कि यह वन साइड मुकाबला हो बस य Excitement highest level पे है, लोगों की रगों में क्रिकेट दोड़ता है, धर्म है भारत में क्रिकेट, हम इंतजार करते हैं, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, उसके बाद हमारे सभी खास मेहमान, कपिल पाजी, अतुल वासंग, कीरती आजाद साब और लतिका जी हमारे साथ एक बार फिर से पास उनके कैमरे के जरिये और उनके experience से हम समझेंगे कि अब ये इंतजार की खड़ियां कत्म नहीं हो रही हैं, विवेक जो आप देख पा रहे हैं, जो information है, ज़रा शेयर कीजिए और दिखाएए जी हाँ, बिल्कुल आपको हम बता दे कि यहाँ पर बिल्कुल सहलाब ही है, यहाँ पर ब्लू और ब्लू जहाँ पर भी हम अपने कैमरामेन को लेके जो अचिदानन्द इंडिया लॉस्ट्रेडिया जहां पर भी अगर आप जाएंगे इस पूरे स्टेडियम में तो आपको जहां पर भी आप देखें यहाँ पर तो सिरफ आपको ब्लू ही ब्लू दिखेगा, हर तरफ से यहाँ से फैन्स आ रहे हैं और एक एक करके सब को यहाँ पर उमीद है क नाय कि उनको यहाँ पर मॉका मिलेगा, मैस देखने का, हला कि बीच में ऐस्ट्रेलिया की जोसी में भी आपको यहाँ पर एक फैन मिलेंगे लेकिन उनके सुपान से भी पूछ लेते हैं कि आज कौन जीतेगा, हर घ्रीकेट जीतेगा, घ्रीकेट जीतेगा ओजी ओजी बीड ओपने को आपके आस पास हम चलता देख रहे हैं। बिलख बिपोर देख एब देखते रहेते रहे हैं और देखते रहेंगे। पर देखते रहेंगे आप आप यह यह ऊपल ही बलुँध है। और बीफोर इंडिया जीतेगा यह वागा। इंडिया जीदेगा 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 जीदेग वापस आएगा चलो शार तीन का बजला अभी लिया जाएगा बिलकुल अच्छा करें आपको आपको आंपस यह पता दे कि जितना फैशन यहां पर पीमिंग के पास है उसे भी जाधा पैशन यहां पर पास है आप देख सकते हैं मैच के टिकेट से के युए से टो इंडिया थीन हजार डॉलर मैच टिकेट यहां पर अगर अगर करके तेके तो आपको पता चलियागा कि यह कितने जदा कीमती है लेकिन इनका मानना है कि यह मुवमें इनके लिए प्राइसलेस मुवमेंट है क्योंकि आज यह दुनिया के सबसे बड़ा फाइनल मुकाबला देखने जा रहे है और यह देखिए जोब दिलाएगा जैमों बदी जॉब दिलाएंगे जुचिन अब इन्होंने पहले ही देखिए सच इन टुविराट अब राट तो शुपन यह जो बैटन पास होता है वर्लक टॉर्लक उसकी भी प्ल जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु सासिश के लिए मचल जाए और यह है इनकी बहु पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब यह करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नीउज आपको रखे आगे